पिगना हर्ता श्री गडेशा, श्री गडेशा, श्री गडेशा एक बार ये हम पिगलेगा, तो ऐसी तले होगी, जो सब सब कुछ लीन जाएगाई इसे अब मैं नहीं, बस नारायन के अवतार ही रोख सकते हैं यदि मेरे हाथ में कोई उपाए होता, तो मैं हवश्य करता हूँ माता, इस अस्त्र के प्रभाव को तो एक मात्र नारायन अवतार ही मिटा सकते हैं कि तु वो उनके कौन से अवतार होगी? क्योंकि यह मपिगल नहीं जा रही है, इससे होने वाली महाप्रले, सब कुछ नस्त कर देगी करता है करता है तो प्राव करता है आपार पार प्राइब एक पार बार पार प्राइब एक रगरा दो उल जाता है हम प्रभू नारायन के खूर्म अवतार हे हैं हैुआ है पूर्व काल में जब मंद परवत सागर के जल में डूब रहे थे तब रभू कोर्मने ही उन्हें अपनी प्रिष्ठ का आधार प्रदान किया था इसलिए अब भी पृत्वी को इस महा सागर में विलीन होने से वही बचा सकते हैं मैं भी इसे नहीं रोक सकता किन्तों मैं बचन देता हूँ कि जब ये सब समाप थोगा रभू नारायन के कूर्म अवतार की नारायन के कूर्म अवतार अवतार मेरा नवस्त्र निगल दिया इस सादीक गुर्म ने यह विनाश रोग किया है स्वामी आपकी समस्या कर दो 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 का समधान हो गया है स्वामी आईए अब अपनी पुत्री को ढूंडते हैं अमारी पत्री क्या हुआ हमें उसे ढूंडने में विलम नहीं करना चाहिए स्वामी योद्धाओं मैं योद्ध कर रहा हूं उसे अधूरा छोड़कर मैं कहीं नहीं जा सकता हूं क्या हुआ है आज के बाद जो भी श्री गनेश का नाम लेख आधी कुर्व की आराद न करेख तो किसी भी प्रकार के जल संकत के प्रभाव तक काल ही मुख हो जाएं इतना ही नहीं जलाशे के निकट जाने या जल पर यात्रा करने पर उस प्राणी और उसके परिवासप्र सदैव श्री गनेश के साथ प्रभु आधी कुम्त की क्रिपा सदैव बनी रही रही खड़ेशिक अभी कुंसा नवीन संकर डान पड़ा है इतने बल्शाली ये दो असुर कौन है जो माता के श्री रतों को भी उठा सकते हैं मेरा ध्यान थोड़ा सा क्या बढ़का कि तुमने मेरा अर्नावस्त्र विभल कर दिया किन्तु ये दोनों कदा भी असपल नहीं होगे क्योंकि इन्हें पैचान पाना ही नहीं इन्हें पराजित करना भी असंभाव है जो तुमने किया है उसका दंड तो तुम्हें भुकत नहीं होगा भंडासुर माता के श्री रत संकट में है निशस्त्र खड़ी है माताओं की सेना अदुज गडेश कौन है ये दुस्सा हसी असुर और इनके अंत का क्या उपाय है तुम्हारे ये बताने पर ही माताओं अपने शस्त्र उठाएंगी यही प्रश्न तो मेरे मश्तिश्क में भी गूंज रहा है किन्तु बिना इन असुरों को पहचाने इनके अंत का उपाय माता को बताना संभव नहीं किसी की भी पहचान उसके हाव भाव और वेश भूशा से की जाती है इन्हें देखकर तो यही लग रहा है कि ये पूर्वकाल की कोई असुर समराठ है नहीं गनेशी इस बारा आप काई में पहचानना संभव में इसलिए गनेशी पराजय का मुख देखने के लिए तैयार हो जाएए इन्डी पराजय तो हमारे आगमन से ही निश्यत हो गई है ब्राता युद्भूमी में आस्त विहीन खड़ी है ये देवी से ना हाहा तो फिर इनका सिख गरंत कर अप्ला कारे संपन्न कर लेते हैं अम लोग गडिश शीखर पहचानी इस पौन ही और इनकांस कैसे होगा तुम्हारे ही रत होगा प्रहार तुम्हारा ही संगार करेगा भस इतने से ही मत प्रसंद हो ये गजानन इनके रण कोशल से डेवियो का अंत तो होगा ही आपके अचम्हे की सीमा भी पार हो जाएगी अंतिन चेतावनी है ये हमारी अपने अस्त्र उठाओ और युद्द करो हमसे अंता हमारे अस्त्र कुछल देंगा तुम्हार उनके परीजय का गुप्त रहना तो उनके भावी विजय का प्रतीक है उसे उन्हें किसी भरू जागर नहीं करना चाहिए नहीं, मैं इन्हें अपना परीजय नहीं देने दूंगा उस्त्र को तो वश्य पता होना चाहिए कि सामरे वाला योद्धा कौन है कुछ मत कहना, क्योंकि तुम्हारे परीजय का गुप्त रहना ही तुम्हारी शक्ति है आप दोनों एका एक शांत क्यों हो गए तो दीजिये ना अपना परीजय बताईए ना कौन है आप दोनों महायोद्धा पन्नासुर, पन्नासुर, पन्नासुर उन्हें के लिए योद्ध कर रहे हैं आप आपके लिए एक ही ना महतवूर है असुर महानायक, पन्नासुर, उन्हें के लिए योद्ध कर रहे हैं ओ, तो आप दोनों महाबली असुर किसी अन्न्य असुर की अधीन है जाँ आप महाबली हैं, किन्तु कहीं भीरू तो नहीं है जिन्हें अपना नाम बताने में भी डर लग रहा है नहीं, कुछ मत कहो तुम दोनों माता पराशक्ति, श्री माता ललिता के श्री रथों को उठाने वाले महा पराक्रमी असुर किसी अन्न्य के सेवक नहीं महा योद्धा, महा सम्राठ हैं ये जगत को ग्यात होना ही चाहिए इसलिए गुप्त मत रखिए, अपने नाम बता दीजिए एक बार उन्हें तुम्हारा नाम क्या थो गया तो तुम्हारी दुर बलता समझ जाएंगे वो इसलिए अपना नाम मत बताना कदापी मत बताना बताईए न, आप अपना नाम बताईए एक पार उने तुम्हारा नाम जया थो गया तो तुम्हारे तुरंपलता समझ जाएनेगो उसलिए अपना नाम मत बताना एक बार उने तुम्हारा नाम क्या दो गया तो, कदापी मत बताना, तुम्हारे तुर्पलता समझ जाएगे। कि दूश जुत में विजय पने के बाद, विजय प्रप्ल करने के बाद! और हाँ, आप सभी का सर्वनाश करने के बाद, चकत को अपना नाम ही बताएंगे आप! तो अभी बताने से भैभीत हैं आप चतुर गनेशा भै भै नहीं है हमें किसी का भैभी तो सब मुठ्थे थे कम पिधोती दी धर्ती हमारे भाई से अपने पाश में बांद कर सभी को अंदिकार सागर ले जाने का सामर्थ था मुझ में कम पिधोती दी धर्ती हमारे भाई से अपने पाश में बांद कर सभी को अंदिकार सागर ले जाने का सामर्थ था मुझ में मत करओ कुछ शान दो जाओ मैं भी ठोकर समस्त जगत मेरी पूजा करता था मंदिरों में नरार के स्थान पर मेरी पूजा करता था मुझे भाई किस बात का समझ गया आपका इतना ही परिचे परियाप्त है मेरे लिए माता, ये दोनों असुर भ्राता हिरनयाक्ष और हिरनकश्यपू पराक्रम के साथ सूज भूज का प्रयोग करने वालों की विजय निश्चित है पर आपडेट्स सब्सक्राइब टू आर चैनल क्लिक दे शो लिंक्स और एंजोई वचिंग दे विडियो